लास्ट बट not least, जिसके चलते बच्चों की बहुत बुरी स्थिति हो जाती है, कंफ्यूजन क्रिएट हो जाते हैं और जिसके चलते फिर वो 10 अलग अलग तरीके के मटेरियल्स में हाथ मारते हैं और अपना टाइम एंड एफर्ट्स खराब करते हैं, वो है current affairs. Current affairs के लिए क्या करना है, क्या नहीं करना। तो वो बच्चे जो कंसिस्टेंटली current affairs के नोट्स बना रहे हैं, हिंदू न्यूज़पेपर या इंडियन एक्सप्रेस को पढ़ रहे हैं, उसमें से लगातार अपने नोट्स वगैरह बना रहे हैं और किसी के पर्टिकुलर लेक्चर सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, तो भैया आप वही करें, अलग से कुछ और देखने की जरूरत नहीं है। मतलब एम्फेसिस करके बोल रहा हूं, अगर आप अपने नोट्स खुद के बनाए चले जा रहे हो तो उन्हीं को फॉलो करो, और किसी एक पर्टिकुलर की लेक्चर सीरीज आप फॉलो कर रहे हो current affairs के लिए तो वही देखो, अलग से कुछ और देखने की जरूरत नहीं है। अगर आप ये सब नहीं कर रहे हो तो फिर इन that condition, और अभी आप ये सोचोगे कि मैं 10 महीनों के या 12 महीनों के ये विजन IAS की या फिर इनसाइट्स ऑफ इंडिया की या किसी और कोचिंग इंस्टीट्यूट की वो मंथली मैगजीन डाउनलोड कर लेता हूँ, फिर उसको पढ़ना शुरू करूंगा, तो ये गलती ना करिएगा, क्योंकि वो अगर आप पिछले जनवरी से भी डाउनलोड करना शुरू करोगे तो वो बहुत बड़ा और बड़ा बल्कि कंटेंट बन जाएगा। एक तो आप उसे पूरा पढ़ नहीं पाओगे और याद रखना तो खैर नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, वो बेवकूफ़ी हो जाएगी। अगर current affairs अभी तक प्रिपेयर नहीं किए हैं तो सिंपल सा फंडा है, विजन की PT आती है, मैं यहाँ पे 65 लिखा हुआ है, बेसिकली 365 होता है, prelims टेस्ट 365 के नाम से सीरीज आती है, उस सीरीज को आपने देखना है, ये उस सीरीज को आपने डाउनलोड करना है विजन की PT 365, उसको आप देखिए। इसके अलावा अलग से कुछ और करने की जरूरत नहीं। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, ये शायद टाइपिंग में मिस्टेक हो गई। तो prelims टेस्ट की जो ये PT 365 है, आपने इसको फॉलो करना है, डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगी विजन की वेबसाइट से। इसके अलावा अलग से कुछ और मत देखिए। PT 365 की जो भी उनकी अलग अलग बुकलेट्स आती हैं, एक तो इस साल की देख लीजिए और इसके पहले वाले साल की, उस और पिछले वाले साल की भी सिलेक्टिव रीडिंग करिएगा, इस साल की जो है उसको ढंग से देख लीजिए। इसके अलावा कुछ और मत करिएगा, चाहे कुछ हो जाए। आपकी ये जो आप टेस्ट पेपर्स वगैरह लगाओगे या फिर इस तरह अगर कहीं पे कोई आपने टेलीग्राम पे ग्रुप ज्वाइन कर रखा है जो क्वेश्चंस वगैरह डालता है, या अभी एकदम सीरीज शुरू होगी क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व कराने की, करंट अफेयर के क्वेश्चन बने ना बने पैनिक नहीं करना है, कोई भी नया सोर्स मत शुरू करना। कई बार माहौल बनाने के लिए जानबूझकर जो है इस तरीके के टफ क्वेश्चंस डाले जाते हैं जो एस्पिरेंट्स को हिला दें और फिर एस्पिरेंट्स उसके चलते फिर जो भी ये कर रहा है उसका फिर कंटेंट वगैरह जो है फॉलो करना शुरू कर दें। तो ये बेवकूफ़ी मत करिएगा। अगर कुछ फॉलो कर रहे हैं अपना पुराना कंसिस्टेंसी के साथ में, वेल एंड गुड है, चलने दीजिए। अगर नहीं कर रहे हैं तो फिर वो 12 महीनों की 15 महीनों के वो मंथली बुकलेट डाउनलोड कर कर अपना वक्त और समय मत खराब करिएगा। PT 365 download कर लीजिए विजन की वेबसाइट से, इस साल की और इसके अगले साल की, इससे पिछले साल की, इनको पढ़िए। इस साल की जरा ढंग से पढ़िएगा, पिछले साल की सिलेक्टिव रीडिंग करिए, मोर देन इनफ है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। और उसमें भी एक एक छोटी छोटी माइन्यूट माइन्यूट खबर की तरफ जाने की जरूरत नहीं है। बड़ी बड़ी जो आपकी इंपॉर्टेंट न्यूज है सिर्फ उसी पे अपने को एम्फेसिस करना है, अलग से एम्फेसिस। और मैं अंडरलाइन करके बोल रहा हूं, दुनिया इधर की उधर हो जाए, चाहे कितना ही डर लगे, कितना ही पैनिक करो, कितना ही माहौल बनाए कोई भी, कितना ही आपको क्वेश्चंस वगैरह ना बने current affairs के, अलग से अभी कोई नया सोर्स चालू मत करिएगा कि अपन ये इतने 10 महीनों का ये पढ़ लेते हैं वो पढ़ लेते हैं। हो सके तो ये गलती मत करिएगा। That's it, मैं यही बात कह सकता हूं, ये मिस्टेक मत करिएगा।